वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल चाहे शुरू। तो क्या हाल चाल है, आई होप सब अच्छे होंगे। और जैसा कि तुम लोगों को फिर मैं बता रहा हूँ, ठीक है, बार में मैं बोलता हूँ कि तुम लोगों को जो काम चल रहा है या जो तुम लोग आगे चीज़ों को लेकर प्रोसेस कर रहे हो, मैं ऑलरेडी उसमें पहले से ही ऑन गोइंग हूँ, तो आप उस तरीके की कोई टेंशन ना लो। अगर बात बनती वीडियो से तो मैं वीडियो भी आज शाम तक एक अपलोड कर दूंगा, तो आप उसकी चिंता बिल्कुल भी मत करो। और मैं तीन से चार, चार नहीं चार पाँच दिन से मैं पहले से ही ये ऑलरेडी बोल रहा हूँ। तो चलो हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग जिस तरीके से पसंद कर रहे हो CHACHA KE FUNDE, I think बहुत अच्छे तरीके से मजा आ रहा है, ठीक है। और आप लोग इसको और अच्छे से पसंद करो और लोगों तक शेयर करोगे ना, तो ये सीरीज बनाने में मेरे को और ज्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि जब कोई चीज अच्छे से ग्रो करती है तो उसको करने में काफी मजा आता है। I think अगर तुम लोग ऐसे ही अच्छे से इसको शेयर और लाइक करते रहोगे, ठीक है, और अपने बड़े बड़ा कमेंट करते रहोगे, तो ये सीरीज हम डेली दो दो तीन तीन आपके अपलोड करते रहेंगे, इसको रोकेंगे नहीं इस बार, ठीक है, क्योंकि इससे आपके कॉन्सेप्ट तैयार हो जाएंगे और आपके लिए एक बहुत अच्छे से धमाका अभी थोड़ी देर में हम ले आएंगे। तो चलो अब हम आपको एक चीज बता देते हैं। सबसे पहले तो स्टार्ट करने से पहले फिर से वही चीज है कि अगर कोई स्टूडेंट NDA का प्लस लेना चाहता है तो ये भैया इसी महीने तक है, इस महीने के बाद आप NDA का प्लस लेंगे तो आपको प्राइस हाइक के साथ मिलेगा, मतलब इंक्रीज प्राइस के साथ मिलेगा। अगर आप अभी लेना चाहते हैं तो आप MAYANK SIR कोड यूज कर सकते हैं, M A Y A N K S I R. आप इस कोड को यूज करेंगे तो आपको अभी टेन परसेंट ऑफ और सेम ओल्ड प्राइजेस में, देखो ओल्ड प्राइजेस आपके ये थे, न्यू प्राइजेस आपके ये हो जाएंगे आफ्टर प्राइस हाइक, तो आपको काफी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। एंड उसके बाद प्राइस हाइक आपको बताई जा चुका है, ठीक। अब हम चलते हैं आपके फंडे की तरफ। समझना, अगर हम आपको बताएं तो एक चीज याद रखिए, सबसे पहले आज हम बताने जा रहे हैं BINOMIAL का तीसरा फंडा, ठीक है। तीसरा इन द सेंस कि हमसे ये कभी बहुत पूछा जाता है कि x प्लस ए की पावर n, इसके प्रसार में अंत से nवाँ पद, अंत से या आरवां पद। तो काफी सारे बच्चे पता क्या करते हैं, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स निकालते हैं, इसको L बोल देते हैं, n प्लस वन, फिर एक फॉर्मूला लगाते हैं L प्लस समथिंग करके कुछ, ठीक है। वो फॉर्मूला मैं ना याद करता हूं और ना मैं आपको याद करने का रिकमेंड करता हूं कि यार आप उस फॉर्मूले को याद करो। कोई स्टूडेंट्स वो उस टाइप का फॉर्मूला मत याद करो, ठीक है, आपको किसी तरीके का फॉर्मूला याद नहीं करना है, समझना। अब हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे, हम आपको पहले इसमें समझाते हैं एक एग्जाम्पल से। सबसे पहले हम एक काम करेंगे कि हम इन दोनों को चेंज कर लेंगे, इसको इधर ले आए, इसको इधर ले आए, कोई फॉर्मूला नहीं। क्यों चेंज करते हैं? क्योंकि आपको पता है स्टार्टिंग से जो टर्म होगा और लास्ट से जो टर्म होता है वो उनके कोएफिशिएंट आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। इसलिए जो अंत से है और जो स्टार्टिंग से है हम दोनों को चेंज कर लें। सबसे पहले हमने x प्लस ए की जगह इसको लिख लिया a प्लस एक्स की पावर n, ये लिखा हमने, क्या लिखा, a plus x की पावर n। अब हम एक काम करेंगे, जो हमको अंत से निकालना है वो हम स्टार्टिंग से निकालेंगे, जो हमको अंत से निकालना है वो हम स्टार्टिंग से निकालेंगे। मतलब क्या है, अगर हम कहें इसमें अंत से छठवां पद निकालो तो हम स्टार्टिंग से छठवां पद निकालेंगे। सिंपल सा मेथड समझना, कुछ नहीं करना होता है, विदाउट एनी फॉर्मूला आप इसको तुरंत सॉल्व कर लोगे। इन दोनों को बदल दो, x को a की जगह a को x की जगह विथ साइन करना है। इन दोनों को जैसे आप विथ साइन चेंज करोगे और जो अंत से वो स्टार्टिंग से, कैसे देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, x plus two upon x की पावर नाइन, अंत से चौथा पद निकालना है तो हम अंत से ना निकाल के हम स्टार्टिंग से निकालेंगे। कैसे, दोनों को चेंज कर लो, बहुत आसान है, कोई फॉर्मूला नहीं याद करना है। हमसे अंत से चौथा तो हम स्टार्टिंग से चौथा निकालेंगे, तो एन सी आर, आर की वैल्यू एक कम हो जाएगी, x की पावर n माइनस आर और a की पावर r, खत्म हो गया। क्या समस्या है? अब कहीं कहीं ऑप्शन जब एनसीआर में लिखा होगा तो हो सकता है नाइन सी थ्री की जगह आपको नाइन सी सिक्स लिख दिया जाए, तो बेटा तब भी सही है और अब भी सही है, दोनों मेथड्स इसके सही हैं, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, आपको बोथ किसी भी तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। आगे चलते हैं, एक और देखते हैं। अब हमसे कह रहा है कि वन माइनस थ्री एक्स की पावर टेन, अंत से तीसरा पद निकालना है, अंत से तीसरा पद निकालना। फिर वही चीज हमने कहा ना, दोनों को चेंज करो, दोनों को तुम विथ साइन चेंज करोगे, इसकी पावर टेन आ गया। जो अंत से कह रहा था वो स्टार्टिंग से निकालो, स्टार्टिंग से थ्री निकालो, एनसीआर एक्स की पावर एन माइनस आर और ए की पावर आर, ठीक है, ए की पावर आर। अब बेटा एक चीज देखो, टेन सी टू को टेन सी एट लिखा जा सकता है, ठीक है, थ्री एक्स की पावर एट हो गया, कोई ऑप्शन है चेक करो, देखो कोई ऑप्शन है, ten C eight three x की पावर एट खत्म हो गया। आप कोई भी फॉर्मूला याद करके ना जाओ, विदाउट आप किसी फॉर्मूले को याद करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है? आगे चलते हैं, एक और देख लेते हैं सर, देखते हैं। दो सिंपल सा है, root x minus root y की पावर सेवनटीन, अंत से फोर्टीन टर्म निकालना है, अंत से फोर्टीन, तो हम क्या करेंगे, दोनों को चेंज कर दो, minus root y plus root x की पावर सत्रह, ठीक है, इतना आ गया। अब अंत से चौदह बोला है, हम स्टार्टिंग से फोर्टीन निकालेंगे, T fourteen N C R x की power n minus r a की पावर आर, क्लियर है। अब देखो सर सेवनटीन सी थर्टीन नहीं होगा, कोई इश्यू नहीं, सेवनटीन सी आप इसको लिख सकते हो, एक मिनट, आ, अंत से फोर्टीन टर्म निकालना था तो आर की वैल्यू तेरह हो गई।
सेवनटीन सी फोर आ जाएगा, एक्स की पावर तेरह बटे दो आएगा और वाई की पावर दो आ जाएगा, बी नंबर ऑप्शन। क्लियर है? आई होप आपको आ गया होगा। मेरे हिसाब से ये वाला टर्म भी आपको समझ में आ गया होगा। BINOMIAL की छोटी छोटी करके मैंने आपको पूरी BINOMIAL की अच्छी अच्छी चीजें बता दी हैं। यही डायरेक्ट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में हिट करते हैं। तो अगर मजा आया हो लाइक और शेयर कर देना, सब्सक्राइब की मैं कभी कहता नहीं, आप सिर्फ लाइक करें और शेयर करें। बाकी फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट फंडे में, और वो भी आज शाम तक आ जाएगा, और उसमें आप लोग बताओ कौन सा टॉपिक होना चाहिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।